नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ राजिन तिवारी और आप देख रहे हैं जोतिश मंतर जैसे कि आपको पता है कि लागडाउन इस समय चल रहा है और सभी टीचर, सभी इसकूल के टीचर इस समय ऑनलाइन के थ्रू अपने स्टुएंट को पढ़ा रहे हैं और जो एप यूज्ट कर रहे हैं वो या तो ओजू मैप यूज़ कर रहे होगे या फिर वो Microsoft टीम यूज़ कर रहे होंगे या फिर उसमें security threats है, तो अक्सर लोगों ने उससे दूर अट गए या उसको हटा दिया, अग जो जादी यूज़ कर रहे है, वो कर रहे है Microsoft Team Ape, लेकिन Microsoft Team Ape के ही जो जिसने ये बनाया है, उन्हीं ने अभी कलिक की बात है, उसने ये बोलाए कि इसमें भी security threat हो सकता है, ये बताए कि कि जब भी किसी को send करते हैं या किसी से share करते हैं तो GIF के Thurs 54 Hackers, आपकी ID को hack कर सकते हैं, या को इसे भी GIF आपको आपको देकर, आपकी ID हए गए कर सकते हैं, क्योंकि GIF ऐसा function है जिसको अगर आप इन चीजों से बज़ना चाहते हैं, तो जो GIF function है, उसका यूजी मत करिए, बैसे भी आपको मालूब है कि जब भी हम लोग पढ़ाई की बात करते हैं, या teacher पढ़ा रहे होते हैं, या हम as a student पढ़ रहे होते हैं, उस समें GIF एक दूसरे को सेंट करने का कोई सेंस तो अगर आप अपना data सही रखना चाहते हैं, आप अपना data को secure रखना चाहते हैं, तो आप इस प्रकार की हरकत ना करें, तो कैसा लागा आपको वीडियो और इसमिदीगे जान करें, अगर आपको वीडियो पसंद आया है, तो प्लीज इसे लाइक किजे, शेर कीजे और मे